हाई गाईज देखिए मैंने आपको विंका की कटिंग लगा कर बताया था तो चार कटिंग लगाई थी जिसमें से ये तीन पौधी जो हैं तैयार हो गए हैं दो परपल और एक पीछ कलर की इसी तरीके से ये देखिए पॉलका डॉट की मैंने कटिंग लगाई थी ये फ्लां मैंने इधर लगाई थी और ये भी अच्छे से चल रही है एक दम से स्वस्त है ये कटिंग बहुत ही हेल्दी है और साथ ही मैंने कॉलियस को कटिंग से लगाना आपको बताया था तो देखिए इसे मैं निकालती हूं कॉलियस हमारा लग चुका है ये देखिए रूट देखिए इसके कितना अच्छा रोट डॉला प्रेंट हुआ है इसके अंदर तो कटिंग लगाना कोई मुश्किल काम नहीं है बहुत एजी ली जो है वह आप कटिंग लगा सकते हैं और कटिंग को हमेशा आप किसी छोटे पॉट के अंदर लगाए और जैसे जैसे कटिंग आपकी बड़ी होती जाए तो फिर आप उसे बड़े पॉट के अंदर लगाए तो यह मैंने छोटे से कप में लगाई थी और अब मैं इसे आज नरसरी बैग में लगा दूँगी और जब थोड़ा और बड़ा हो जाएगा तो फिर मैं इसे पॉट प्रोवाइट करूँगी इसी तरीके से यह कुछ देखे मैंने हमारे घरों में माला आए तो आती ही है तो उनसे जो सुखे हुए फूल होते हैं उन्हें बिखेर कर भी आप इस तरीके से छोटे छोटे मेरी गॉल्ड के गैंदे के प्लांट प्राप्त कर सकते हैं जो आपकी वगिया के अंदर धेरू फ्लावर्स देते हैं तो इस तरीके से मैं वेस्ट चीजों का यूज जो है सेडलिंग के लिए करते हूं देखिए कितने अच्छी सेडलिंग इसमें तयार हो गई है और बस अब मैं इन्हें रिपार्ट कर दोंगी इसी तरह यह एक छोटा सा देखो यह ड्वार्फ वैराइटी का इसके अंदर देखी यह इसके अंदर तयार हो गई है यह कटिंग और तेखिए यहां से न्यो ग्रूथ नेची से स्टार्ट हुई है तु आप इस तरीके से कटिंग लगा कर फ्री के अंदर धीरों प्लांट्स प्राप्त करें, आसपास में कोई गार्डन हो, आपका कोई फ्रेंड के पास कोई ऐसा पौधा हो जो कटिंग से लगाए जा सकता है, तो आप उनकी कटिंग उनसे मांग कर ले आए और उन्हें लगा ले, देखिए ये पूरा ट्रे भरा है मैंने इधर कटिंग से लगा कर, कटिंग को आप रिपॉर्ट जब भी करें, तो या अर्लिंग मॉल्लिंग करें और या फिर शाम के समय करें, दौपैर के अंदर कटिंग को रिपॉर्ट नहीं करें, बस आमें खयाल रखना होता है, कुछ बातों का बागी प्लांट्स लगाना बहुत ही इजी है, I hope आपको वीडियो पसंद आये होगा, मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में, तब तक के लिए, बाइ, सी यू सुन,